नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे आपके हाल चाल। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त यश, और आज लेके आया हूं मैं Polymer की एक्सरसाइज को। जैसे कि आप सब जानते हैं, हम Polymer चैप्टर को ऑलरेडी ख़त्म कर चुके हैं। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप पूरे चैप्टर को एक बार गो थ्रू कर लीजिए। अगर कोई कंसेप्ट आपको नहीं समझ में आता तो उस पार्ट को आप दो तीन बार देखिए और फिर खुद से इस एक्सरसाइज को कीजिए और आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो है इसमें वो ये है कि हमें गिवन ऑप्शन में से एक प्रॉपर करेक्ट अल्टरनेटिव को चूज करना है। नाइलॉन फाइबर्स आर, हम सब जानते हैं जो नाइलॉन फाइबर्स हैं ये किससे बने होते हैं? ये बने होते हैं अमाइड लिंकेज से। इनके अंदर होता है C O N H linkage, C O N H. चाहे आप nylon 6 ले लो, चाहे आप nylon 6 6 ले लो, ओके। तो ये किससे बने होते हैं? पॉलीअमाइड फाइबर्स। आई होप आपको समझ में आया होगा। दूसरा देखिए, which of the following is normally, which of the following is naturally occurring polymer. Now अब ये नेचुरली शब्द का मतलब क्या है? नेचुरली मतलब जो नेचर में ही मिलता है, हमें नेचर से मिलता है, उसे ह्यूमन ने नहीं बनाया है। तो देखिए teflon तो हमने बनाया है, polythene भी, पॉलीविनाइल क्लोराइड भी। तो इसका आंसर है प्रोटीन। प्रोटीन नेचुरली हमारी बॉडी में बनता है, ठीक है। तो सर क्या हम खाना नहीं खाएंगे तो प्रोटीन बनेगा क्या? अरे कहने का मतलब ये है कि उसे ह्यूमन एक्टिविटी से लैब में जाके केमिकल ट्रीटमेंट से नहीं बनाया जाता। हालांकि राइट नाउ करंट टाइम में प्रोटीन भी बना लेते हैं हम लैब में, बट मेजॉरिटी ऑफ जो प्रोटीन का जो आप लिंकेज देखोगे, जो पेप्टाइड लिंकेज है अंदर, वो नेचर से ही हमने देखा और फिर लैब में बनाया। तो प्रोटीन क्या होता है? नेचुरल होता है। Silk is a kind of fibre. Silk कौन सा fiber है? तो आप सब जानते हो सिल्क एनिमल वाला fiber है। कैसे? ये नेचुरली एनिमल से मिलता है। एक माइक्रोब है जिसे हम कहते हैं, माइक्रोब नहीं, एक आप ऐसे कह सकते हो कि क्रीचर है, एक कीड़ा होता है जिसे हम कहते हैं सिल्क वर्म। सिल्क वर्म की जो स्किन पे ऐसे आप देखोगे तो पतले पतले रेशेनुमा ऐसे हेयर आते हैं, उसे ही हम क्या कहते हैं? सिल्क। और उसे फिर हम निकाल के सिल्क को बनाते हैं। बट आजकल आप देखोगे तो सिंथेटिकली भी सिल्क को डेवलप कर दिया गया है। अब हम बढ़ते हैं अपने चौथे क्वेश्चन की तरफ। Dacron is another name of, Dacron किसका नाम है? टेरिलीन का। तो ये डायरेक्ट ऑप्शन। अब डेक्रॉन टेरिलीन, ओके, तो डेक्रॉन का नाम टेरिलीन कैसे बना? टेरिलीन उसका नाम पड़ा टेरिथैलिक एसिड और इथिलीन ग्लाइकॉल से। तो टेरी आया टेरिथैलिक से और ईन आया इथिलीन ग्लाइकॉल से। तो देखिए मैं उसको आपको स्ट्रक्चर भी बता देता हूँ। तो ये होता है ऐसे C H two C H two single bond C H two और यहाँ पे ओ एच, ओके, और ऐसे ही इस साइड भी एक ओ एच आ जाएगा। ओके, अब इधर देखिए, अब इधर आ जाएगा O H C double bond O और ये बेंजीन रिंग और यहाँ पे C double bond O O H, इसे हम कहते हैं टेरीथैलिक एसिड। जी, Organic Chemistry में आपको ये सारे फॉर्मूले याद रखने होंगे। और ये होगा इथिलीन ग्लाइकॉल, यहाँ से ओ एच निकलेगा और यहाँ से एच निकलेगा। याद रखिए, बहुत सारे बच्चे इवन कुछ कुछ बोलते हैं ना, सीनियर स्टूडेंट्स भी ये गलती कर देते हैं कि rather than removing H from alcohol they remove H from carboxylic acid. मैं मानता हूँ कार्बोक्सिलिक एसिड एक एसिड है, बट वो देता क्या है, वो ओ एच देता है, ठीक है। तो यहाँ से एच टू ओ निकल जाएगा, माइनस एच टू ओ हो जाएगा सिंपली, और आपको मिल जाएगा टेरिलीन। तो टेरिलीन कैसे हो जाएगा, C H two C H two, यहाँ पे ester linkage, C double bond O O, ये अपना बेंजीन रिंग, और यहाँ पे C double bond O O, और ये कंटिन्यू होगा। और यहाँ पे क्या होगा, एन, सॉरी ओ, और यहाँ पे वापस सी डबल बॉन्ड ओ और एस है। आ समझ में? ओके, तो रिपीटिंग यूनिट हमारा क्या हो गया, ये पूरा रिपीटिंग यूनिट हो गया। आप देखो तो ये पूरा क्या हो गया, रिपीटिंग यूनिट, ठीक है। तो ये था हमारा टेरिलीन। कुछ कुछ किताबों में आपको यहीं पे दिखा देंगे, तो वो आप क्रॉस चेक कर सकते हो। ओ, ओ। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Which of the following is made up of polyamide? Okay, कौन सा इसमें polymer है जो किससे बना हुआ है, पॉलीअमाइड से। तो दिए हुए में से कौन सा पॉलीअमाइड से बना हुआ है, तो हमें पता है पॉलीअमाइड से बना होता है नायलॉन, डेक्रॉन तो पॉलीएस्ट्रल होता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी। सिक्स वाला देखिए, the number of carbon atom present in epsilon caprolactam. तो एप्सिलॉन कैप्रोलैक्टम में छः कार्बन होते हैं। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, तो इसे थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। तो एप्सिलॉन कैप्रोलैक्टम का स्ट्रक्चर होता है ये एन एच, ये हो गया सी ओ एन एच, तो इसे कहते हैं अल्फा पोजीशन, इसे कहते हैं बीटा, इसे कहते हैं गामा, इसे कहते हैं डेल्टा और इसे कहते हैं एप्सिलॉन। तो ये देखो एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार, पाँच और ये छः, तो ये हो गया अपना एप्सिलॉन कैप्रोलैक्टम। कुछ लोग इसे ई कैप्रोलैक्टम भी कहते हैं, लेकिन वो सही नहीं है। आया समझ में आपको? और ये क्या है, एक साइक्लिक अमाइड, साइक्लिक अमाइड, और साइक्लिक अमाइड होने की वजह से ही इसके नाम में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आ जाता है लैक्टम, ठीक है। तो इसका आंसर होगा सिक्स कार्बन एटम। तो देखिए आंसर आ गया सिक्स। ओके, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। टेरिलीन, तो ये तो मैंने आपको बता दिया डेक्रॉन है, और ये कौन सा है, पॉलीएस्टर fiber. इसका स्ट्रक्चर भी बाकायदा मैंने आपको बता दिया था। अब आगे देखते हैं, PET is formed by, okay, PET क्या है, पॉलीइथिलीन टेरिथलेट, पॉलीइथिलीन टेरिथलेट ये कंडेंसेशन से बनेगा। कैसे बनेगा, कंडेंसेशन से। ओके, आगे देखिए, chemically pure cotton is, pure cotton आप सबको पता है सेल्यूलोज से बनता है, और सेल्यूलोज कहाँ से मिलता है, कॉटन ट्री से, आपको पता है। तो इसका एग्जाम्पल क्या है सबसे अच्छा, सेल्यूलोज। प्योर बोला है ना इसके लिए, बाकी ये acetate rayon, viscose rayon, cellulose nitrate, ये सारे ट्रीटेड हैं, ट्रीटेड मतलब सिंथेटिक है। ओके, और इन्होंने प्योर पूछा था, तो आंसर हो गया सेल्यूलोज। अब टेंथ वाला देखिए, Teflon is chemically inert due to presence of, Teflon जो है वो केमिकली इनर्ट है, किसके वजह से, ये इनर्ट है सी एफ बॉन्ड की वजह से। तो पहले आप समझ लीजिए कि teflon होता क्या है। तो ये देखिए, ये है सी एफ एफ, यहाँ पे सी एफ एफ और ये कुछ एस है, और यहाँ पे ये आ जाएगा एन। ओके, तो इसको बोलते हैं टेट्राफ्लोरोइथेन। क्या कहते हैं इसको, टेट्राफ्लोरोइथेन। ओके, और अगर इसको आप बार बार रिपीट करोगे तो ये दे देगा polytetrafluoroethane, P T F E. Okay, और ये बहुत ज़्यादा इनर्ट टाइप का होता है क्योंकि इसका ये जो सी एफ बॉन्ड है ये बहुत स्ट्रांग होता है। कार्बन का हाइड्रोजन हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री है क्योंकि इसके अंदर चार सिग्मा बॉन्ड है। ओके, और फ्लोरीन की टू पी ऑर्बिटल, तो ये बॉन्ड का लेंथ छोटा होता है, और छोटे बॉन्ड क्या होते हैं, strong, smaller the bond stronger the bond, इसीलिए ये काफ़ी इनर्ट टाइप का होता है। और आपको पता होगा घरों में हम जो पैन यूज़ करते हैं, ये पैन ऑमलेट बनाने के लिए आपको पता होगा ऐसे, तो इसके ऊपर teflon की ही कोटिंग होती है, जिससे होता क्या है, हमारा ऑमलेट इसको स्टिक नहीं करता और ऑमलेट जलता भी नहीं है। आया समझ में? चलिए आगे देखिए, तो इसका आंसर बी हो गया।
Answer the following in one sentence each. Identify A and B in the following reaction. तो ये क्या है? ये है इथिलीन ग्लाइकॉल, इथिलीन ग्लाइकॉल। और ये क्या है? ये है टेरिथेलिक एसिड। आप देख रहे हैं दो कार्बोक्सिलिक एसिड बेंजीन रिंग पे ऑपोजिट, और इसको हीट किया गया है, मतलब ये कंडेंसेशन, इसमें से वाटर निकलेगा और ये क्या बना देगा? ये बना देगा टेरिलीन, या फिर आप कह सकते हो डेक्रॉन। तो टेरिथेलिक एसिड से क्या आ गया? Terry, okay, T E R Y, और इथिलीन ग्लाइकॉल से क्या आ गया? ईन। तो ये हो गया टेरिलीन, जिसका दूसरा नाम क्या है? ग्लाइकॉल। अब ये देखिए ये क्या है? ये है हेक्सामिथिलीन डायमीन। मैं वापस बोल देता हूँ, हेक्सामिथिलीन डायमीन। अब हेक्सामिथिलीन डायमीन क्यों? ये देख रहे हो सिक्स, तो इसकी वजह से हेक्सा, और ये दो अमाइन ग्रुप है, और एन एच टू ग्रुप को हम मिथिलीन कहते हैं, तो ये हो गया हेक्सा मिथिलीन। और ये क्या है? ये है एडिपिक एसिड। एडिपिक एसिड मतलब hexane one comma hexane one comma six dioic acid. Dioic acid क्यों? क्योंकि दो दो कार्बोक्सिलिक एसिड है। और इसके नाम में मैंने हेक्सेन क्यों लिखा? क्योंकि ये छः कार्बन है, ये चार और ये छः, और ये बना देगा क्या? nylon 6 6 बना देगा, nylon 6 6। ये सिक्स सिक्स रिप्रेजेंट करता है कि ये छः कार्बन हमारे जो थे ये हेक्सामिथिलीन डायमीन में भी थे और छः कार्बोक्सिलिक एसिड में भी है। अब दूसरा क्वेश्चन देख लीजिए, कंप्लीट द फॉलोइंग स्टेटमेंट। तो ये पूरे जो स्टेटमेंट दिए हुए हैं इसको हमको कंप्लीट करना है। तो क्या है ये स्टेटमेंट देख लेते हैं। पहला है caprolactam is the is use to prepare, caprolactam is use to prepare. Caprolactam को लेके आप क्या बनाते हो? तो हमें पता है कैप्रोलैक्टम का स्ट्रक्चर हमने अभी देखा है, इसे लेके हम बनाते हैं nylon 6। क्या बनाते हैं? nylon 6। दूसरा, novolac is a copolymer of. Novolac किससे बनता है? हमें सबको पता है कि नोवोलैक का आगे चल के bakelite में कन्वर्जन होता है, और नोवोलैक बनता है फिनॉल और formaldehyde से, और bakelite को हम फिनॉल formaldehyde polymer भी कहते हैं। और रिएक्शन कौन सा होता है? जी हाँ, condensation. Terylene is a polymer of terephthalic acid and ethylene glycol. ये मैंने आपको बताया था कोपॉलीमर। क्यों कोपॉलीमर? क्योंकि टेरिलीन में यूज होता है टेरिथैलिक एसिड। क्या यूज होता है? टेरिथैलिक एसिड, और दूसरा इथिलीन ग्लाइकॉल। क्या यूज होता है? इथिलीन ग्लाइकॉल। ऐसे तो ये दो अलग-अलग मोनोमर यूनिट है, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं? कोपॉलीमर। आगे देखिए बेंजोइल पेरोक्साइड। सबसे पहले तो आपको बेंजो ग्रुप के बारे में पता होना चाहिए। तो ये देखो, ये है बेंजो। इसकी पूरी डिटेलिंग प्यारे दोस्तों मैंने हेलोजन डेरिवेटिव ऑफ अल्केन में दी है, और आपको पता नहीं होगा मैंने ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 10 चैप्टर maharashtra state board के ख़त्म कर दिए हैं ऑलमोस्ट। आप जाके playlist में हमारे वीडियोस देख सकते हैं, समवॉट अराउंड 110 111 वीडियोस बन चुकी हैं।
ठीक है, तो ये हो गया बेंजोइल और पेरोक्साइड बनाने के लिए। ये देखिए एक ओ ओ और यहाँ पे वापस सी डबल वन ओ और ये बेंजीन रिंग। तो ये देख रहे हो, ये लिंकेज को बोलते हैं पेरोक्साइड लिंकेज। तो ये करता क्या है, यहाँ से टूटता है और फ्री रेडिकल बनाता है। क्या बनाता है? फ्री रेडिकल। और हम सबको पता है कि फ्री रेडिकल करता क्या है, वो चेन को इनिशिएट करता है। क्या करता है? चेन को इनिशिएट। तो इस स्टेप को हम इनिशिएशन स्टेप भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं दोस्तों? इनिशिएशन स्टेप। आया समझ में? आगे देखिए, polyethene consist of polymerised ethylene unit. ये देखिए, ये वाली C H two C H two unit polymerised क्या, ये अगर एक यूनिट का आप बोलो तो ये मिथिलीन होता है, बट एक्चुअल में दो ऐसे मिथिलीन, तो इसे हम कहेंगे इथिलीन यूनिट पॉलीमराइज होती है। आया समझ में? सर आप इथे, इथेन क्यों नहीं कह सकते बेटा, ethane C two H five होता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। अब देखिए यहाँ पे बोला गया है, अब ये मोस्ट ऑफ थियोरेटिकल पार्ट है, अगर आपने अच्छे से चैप्टर को पढ़ा है तो आप इसे फटाफट कर देंगे एकदम, आपको कुछ टेंशन ही नहीं होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे draw the flow chart diagram to show classification of polymer based on type of polymerisation. तो सिंपल टाइप ऑफ polymerisation के ऊपर तो दो ही है, एक है कंडेंसेशन और दूसरा है एडिशन। एडिशन किसका होता है? जो विनाइल टाइप का है। विनाइल मतलब कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड और ये दो हाइड्रोजन या कोई और ग्रुप होंगे। Is that clear? और कंडेंसेशन किसमें होता है? पॉलीअमाइड, पॉलीएस्टर, पॉलीकार्बोनेट, ये सब में। Write the example of addition polymer and condensation. तो चलिए इसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया एडिशन और ये राइट साइड में मैंने लिख दिया कंडेंसेशन। तो एक साइड हो गया एडिशन, दूसरे साइड हो गया कंडेंसेशन। ठीक है, तो एडिशन के साइड क्या क्या लिख दोगे आप, जो सिर्फ एडिशन से? Polyvinyl chloride, okay, polyethylene, okay, polyvinyl chloride, या फिर आप क्या लिख सकते हो, पॉलीइथिलीन, ओके, पॉलीविनाइल क्लोराइड हो गया, फिर पॉलीइथिलीन हो गया, पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल, पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल ये भी एडिशन है। कंडेंसेशन में आप लिख सकते हो nylon 6 6, फिर आप लिख सकते हो टेरिलीन या फिर टेरिलीन या फिर डेक्रॉन, ओके। उसके बाद और क्या लिख सकते हो बताइए ज़रा जल्दी, हम्म, bakelite या फिर नोवोलैक, याद रखना ये नोवोलैक है, नैरोलैक नहीं। तो इतने एग्जाम्पल सफिशिएंट है।
अब आगे देखिए, कंडेंसेशन भी हो गया। Name some chain growth polymer. Chain growth polymer मतलब सारे विनाइल टाइप वाले, पॉलीविनाइल क्लोराइड, पॉलीइथिलीन, फिर, अ, पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल, ये सारे चेन ग्रोथ है। तो देख रहे हैं आप सब कितने आसान टाइप के क्वेश्चन है, इसे आप इजीली कर सकते हो। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्वेश्चन दिया है name the polymer monomer. Teflon क्या होगा, ये देखिए ये होगा। पॉलीविनाइल क्लोराइड क्या होगा, इसमें क्लोरीन होगा, देखिए ये। पॉलीएस्टर क्या होगा, polythene देखिए ये हो गया। ओके, bakelite क्या होगा, फिनॉल formaldehyde ये। और पॉलीएस्टर क्या होगा, carboxylic acid and polyhydroxy glycol. इसका सिंपल एग्जाम्पल क्या है पॉलीएस्टर का, हमें पता है टेरिलीन है। तो देख रहे हैं कितना इजी इजी क्वेश्चन है, मैंने ऐसे ही रैंडमली ये देखा और कर दिया, समझा। तो बहुत सारे बच्चे ऐसे बोलते हैं कि सर एक्सरसाइज का सोल्यूशन, अगर बच्चों आप बिलीव करो और आप थियरी अच्छे से पढ़ो तो आपको ना ये एक्सरसाइज की तो ज़रूरत ही नहीं। और ये एक्चुअली खुद से करना होता है। आप अगर सोल्यूशन देख के कोई क्वेश्चन कर रहे हो तो बिलीव मी आप कभी इंप्रूव नहीं कर पाओगे। बहुत सालों का एक्सपीरियंस है मेरा, तो मैं आपको बता रहा हूँ। पहले पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ो, फिर एक्सरसाइज खुद से लगाओ। दो बार गलत करो, तीन बार गलत करो, और जब गलती करोगे तभी आप सीखोगे। समझ में आया? जैसे हम साइकिल चलाना सीखते हैं। चलिए आगे देखिए, डिफाइन द टर्म, ये सब मैं आप पे छोड़ता हूँ। ओके, अब आगे देखिए, what are the type of intermolecular force in intermolecular force leads to high density polymer. Hydrogen bonding, hydrogen bonding इसकी वजह से हाई डेंसिटी बनता है। या फिर dipole dipole. Give one example of each of copolymer and homopolymer. Copolymer की एग्जाम्पल देखिए क्या है अपने पास, कोपॉलीमर का एग्जाम्पल आप ले लीजिए, टेरिलीन ले लीजिए। ओके, और होमोपॉलीमर का एग्जाम्पल क्या ले सकते हो आप, पॉलीविनाइल क्लोराइड ले सकते हो, पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल ले सकते हो, polythene ले सकते हो। Identify thermoplastic and thermosetting plastic. Thermosetting मतलब क्या, जिसे आप रिमोल्ड करके अलग शेप नहीं दे सकते। थर्मोप्लास्टिक मतलब आप उसे हीट करके सॉफ्ट करके अलग-अलग शेप दे सकते हो। तो ये सारी चीज़ें, तो मैं चाहता हूँ कि आप ये वीडियो पूरा अच्छे से देखो, ओके, और एक्सरसाइज के जितने भी क्वेश्चन है वो खुद से करो। और आपको कोई भी अगर डाउट है, मतलब कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन नहीं आ रहा है, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ द चीज़ें इसमें थियोरेटिकल ही हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में लिखो कि सर ये ये चीज़ें हमें नहीं आ रही है, तो मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा। तो आई होप ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। इसी तरह सीखते रहिए, हमारी वीडियो को देखते रहिए, अपने माता-पिता साथ ही साथ टीचर्स का नाम रोशन कीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ अपने नेक्स्ट एपिसोड में। Thanks a lot for watching the video. Have a nice day. Bye bye.